नमस्कार में शिवाने सिंग आप सभी का स्वागत करती हूँ IIMT मीडिया के विशेश कारिक्रम हिस्ट्री ऑफ दे में कलकता विश्विद्धाले की आज के दिन की गई थी स्थापना कलकता में 24 जन्वरी 1857 को यूनिवर्सिटी ऑफ कलकता की स्थापना की गई थी ब्रिटिस राज में स्थापित कलकता विश्विध्यालों को दुनिया के सबसे पुराने आधुनेक विश्विध्यालों में से एक माना जाता है देश में सरवार्द एक नोबल विजेता तैयार करने का श्रेव ही कलकता यूनिवर्सिटी को ही जाता है इसमें रोनाल्ड रास, रविंद्र नार्ट अगोर, सीवी रमन और अमर्तिय सेन कलकत्ता युनिवर्सिटी से जुड़े रहे हैं यहां के प्रथम दो ग्रेजुएट बंकिम चंद्र चटर जी और जुद्धोनाद बॉस तमाम छात्रों के लिए आदर्श रहे हैं जनगणमन को आज के दिन मिला था रास्टेगान का दर्जा देश का रास्टेगान जनगणमन मोलता बवंगला भाशा में गुरुदेव रविंद्रना ठाकुर द्वारा लिखा गया था इसे 27 दिसंबर 1911 को पहली बार भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था जबकि भारा सरकार ने 24 जनबरी 1950 को इसे रास्टेगान के रूप में अंगिगरत किया था रास्टेगान के गायन की अवधी लगभग 52 सेकिंड निर्धारित है रविंद्रनाठ टैगोर की दूसरी रचना आमार सोनार बांगला को बांगला देश में रास्टेगान का दरजा प्राप्त है आज के दिन मनाया जाता है रास्ट्रिय बाली का दिवस रास्ट्रिय बाली का दिवस हर वश 24 जन्वरी को मनाया जाता है इस दिन पूर प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी को नारी शक्ती के रूप में याद किया जाता है 24 जनवरी को ही इंद्रा गांधी ने पहली बार 1966 में प्रधान मंत्री के रूप में कारे भार समाला था इसलिए इस दिन को रास्ट्रे बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है रास्ट्रे बालिका दिवस का उद्देश बालिकाओ के अधिकारों और सिक्षा, स्वास्ते और पोशन के महत्व को लेकर जागरुकता बढ़ाना है देश के परमाणू कारेकरम के जनक होमी जहांगीर भाबा का आज के दिन हुआ था निधन देश के परमाणू उर्जा कारेकरम के जनक महान विज्यानिक होमी जहांगीर भाबा का 24 जनवरी 1966 को विमान दुरगटना में निधन हो गया था डॉक्टर भाबा ने मार्च 1944 में उस समय नाभी किया उर्जा पर अनुसंधान आरंब किया था जब नाभी किया उर्जा के विद्यूत उत्पादन की कल्बना करने तक को कोई तैयार नहीं था डॉक्टर भाबा को आर्केटेक्ट आफ इंडियन आटोमेटिक एनरजी प्रोग्राम भी कहा जाता है उन्होंने देश को परवाणु शक्ती बनाने के लिए टाटा इंस्टिट्यूट और फंडामेंटल रिसर्च की स्थापना की थी डॉक्टर भाबा 1947 में गठित परवाणु उर्जा आयों के पथम अध्यक्ष न्यूक्त हुए थे आज के लिए बस इतना ही कल्फर भेट होगी तिहास में दर्च कुछ और महत्पूर्ण घटनाओं के साथ और अब आज का राशीफल आज का राशीफल जोतिस वैग्यानिक गुरुदेव भारत ग्यान भूशन जी दुआरा 24 जन्वरी दिन रवीवार आज के भागे के विशा वस्तु है यसपर्तिष्था मेस, आपके यसपर्तिष्था के लिए भागय क्यासी परतिश प्रतिष्था के लिए निशेदरंग चात्रों के लिए समय थोड़ा मुश्किल वरा हो सकता है रिंद भार से मुक्ति मिले की नोकरी में तरक्की हो सकती है बाहरी इस्थानों से रहानी संभव है रुके हुए काम बनने के योग है शुबरंग लाल सिंदूरी तथा निशेद रंग नीला काला व्रश आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 52 परतिषत कारेश शेतर में आपकड़ी महनत करेंगे आपकी आमदनी में व्रद्धी होगी प्रोफेशनल लाइफ में अच्छे अवसर मिलेंगे काम्याबी आपके साथ होगी या तरके योग है शुबरंग सफेद लाल तथा निशेद रंग सलेटी काला मिथुन आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 70 परतिषत आपकी आई बढ़ेगी बेरुजगारों को नोगरी के लिए अभी और भागदोर करनी पड़ सकती है आर्थिक इस्थिति में सुधार के योग है शुबरंग हरा लाल तथा निशेद रंग पीला सफेद कर्क आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 55 परतिषत नई सुध योगी मिलेंगे और आपका रुकावा काम गती पकड़ेगा वित्यमामलों से जुड़े फैसले कुछ समय के लिए टाल दें आपके खर्श बढ़ेंगे प्रोफेशन में विपरीट लिंक के व्यक्ति से मदद मिल सकती है इस्थान परिवर्तन के योग है शुबरंग नारंग इलाल तथा निशेद रंग हरा काला सिंग आपके यस परतिष्टा के लिए भागे क्यान में परतिषक कोई शुब समचार संभव है सेहत में मन्द गति से सुधार होगा कोई भी निन्य लेने से पहले परिजनों में किसी अंतरंग अधवा विश्वास पात्र वेक्ति की सला लेना जरूरी होगा नई मित्र बनने के योग है कन्या आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 71 परतिषत भाग्या को अपने इर्द गिर्द महसूस करेंगे परिणामों का असर मिला जुला रहेगा कुछ मोर्चों पर समझोता करना पड़ सकता है आपका परिश्रम वेर्थ हो सकता है आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 42 परतिषत कोई परिशानी आ सकती है परंतु उसे आसानी से हल कर लेंगे धार्मी के आतराओं को व्यस्ता के चलते निरस्त करना पड़ सकता है निराशा रहेगी इस्थान परिवर्थन के योग है शुबरंग लाल तसनी शेदरंग सफेद रश्चीक आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 46 परतिषत किसी परिजन को लेकर चिंता रह सकती है अनुकूल समय का लाव उठाए रुके हुए कार्या पूर्ण होंगे परिख्षार्ट्यों को अपेक्षित परिणामना प्राप्त होने से निराशा के योग हैं शुबरंग लाल सिंदूरी तसनी शेदरंग भूरा काला धनू आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 72 परतिषत जल्दबाजी में अपना मोटा पैसा किसी गलत योजना में लगा सकते हैं सब्र से काम लें पेज़वर इस तर पर अपनी शम्ता साबित करने में सफर लहेंगे योजना मनाकर सूज बूज के साथ अपने कार्यों को करते जाएं कार्य शेत में उचाधिकारियों से संयोग के योग हैं शुबरंग, पीला, बसंती, लालत, निशेदरंग, हरा, काला मकर आपके यस पर्तिष्टा के लिए भागे 46 पर्तिष्ट नोक्री की द्रस्टी से समय लाप्रद रहेगा आपके स्वास्त में सुधार आएगा, परन्तु अपने स्वास्त का ध्यान रखें उच्छा आयमां प्राक्रम बड़ा चड़ा रहेगा कार्य शेत में सफलता प्राप्ति के योग हैं शुबरंग, गुलाबित, निशेदरंग, काला कुम्ब, आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 47 परतिषत, किसी महपूर्ण कार्य के सिद्धी के योग हैं भाग्य भी आपके साथ हैं विशेश रूप से अपने पर्दस्वन पर ध्यान दे बहु परतिक्षित कार्य के संपन होने की संभावना है कार्य शेत में सहकर्मियों का सयोग प्राप्ति के योग हैं शुबरंग, गुलाबित, अनिशेद्रंग, सलेटी मीन, आपके यस परतिष्टा के लिए भाग्या 78 परतिषत, नोकरी पेशा वर्ग के लिए समय अनुकूल है नोकरी पेशा लोगों को अच्छी खबर मिलने के योग है निवेश करते समय पूरी सावधानी रखें व्यापाय विस्तार की योजदों को सफलता फूरवक की रियानवित कर पाने की योग है सभी के लिए दिन का नकारात्मक प्रभावी समय साम 5 बज कर 34 मिनट से साम 7 बज कर 18 मिनट तक अधिक जानकारी के लिए संपर करें जोतिस वेज्ञानिक गुरुदें भारत ग्यान भूशन जी को सुन्य एक दो एक दो छे छे आठ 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 या सुन्य नो आठ तीन साथ सुन्य छे सुन्य सुन्य चार छे पर आज के लिए बस इतना ही कर फिल मिलेंगे नई जानकारे के साथ तब तक देखते रे सब्सक्राइब कीजिए आयाई एमटी मेडिया